मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि 29 March 2021 से 4 April 2021 तक का समय कैसा बीतेगा। आने वाले सात दिनों में मीन राशि वालों के जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आने वाले सात दिनों में आपका सेहत, आपका स्वास्थ्य कैसा होगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक नशा पान करते हों, धूम्रपान करते हों या शराब का सेवन करते हों, तो आने वाले समय में इन चीज़ों को आपको छोड़ना चाहिए, क्योंकि आपकी सेहत के लिए यह बहुत ज़्यादा ज़रूरी एवं आवश्यक है। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके धन संपत्ति, आपके आर्थिक जीवन की बात करें तो पैसों के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। आने वाले समय में आकस्मिक मुनाफा या सट्टेबाजी के जरिए आपका आर्थिक हालात बहुत ज़्यादा मजबूत होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके घर परिवार, आपके पारिवारिक जीवन की बात करें तो घर परिवार के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। आने वाले समय में आपके घर का माहौल, आपके घर का वातावरण बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य रहेगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब। मित्रों, आने वाले समय से पहले यदि आपने अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से कोई भी वादा किया था, कोई भी प्रॉमिस किया था, तो आने वाले समय में अपने वादे को आपको पूरा करना चाहिए, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपके प्रेम संबंध में परेशानी का सामना आपको करना होगा। तो मित्रों, इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, टोटका बहुत ज़्यादा सामान्य है। आने वाले समय में आपको प्रतिदिन स्नान ध्यान करने के बाद हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा।
तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।